किसान की खेट से आपकी किच्छन तक पहुँशते पहुँशते उपज के दाम कहां तक पहुँच जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जो चीज आपको महगी कीमत पर मिलती है उसकी कीमत किसान को कितनी मिलती है। जब आप ये सच जान जाएंगे तो यकीन मानिए कि आप चौक उठेंगे और आज हम आपको प्यास की कहानी बता रहे हैं दो तस्वीरों के जरीए दो तस्वीरे स्प्रिंट पर दिखाई दे रही हैं पहली तस्वीर महराश्ट के नासिक की है यहां प्यास बेशने आए इस किसान को एक किलो प्यास की कीमत मिली महज पांच पैसे सोचिए जो प्यास आपकी किचन तक पहुँशते पहुँशते 25 से 30 रुपे प्रती किलो हो जाता है उसी प्यास को अपने खेत में पैदा करने वाले किसान को कीमत मिलती है महज 5 पैसे प्रतिकिलो दूसरी तस्वीर मद्रदेश के शाजापुर की है यहां अधिकारियों किल्ला परवाही से गोदाम और मंडी में रखा गया प्यास सड़ गया है सोचिए एक तरफ किसान को खुनपसीने की एवज में महज 5 पैसे प्रतिकिलो का दाम मिल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ अधिकारियों किल्ला परवाही से प्यास सड़ जाता है और आम आदमी 30 रुपे प्रतिकिलो के हिसाब से प्यास खरीदने को मजबूर है आज बाजार में प्यास की कीमत 20-30 रुपे प्रतिकिलो के करीब है और प्यास की दाम आजकल 20-30 रुपे प्रतिकिलो के हिसाब से मिल रहे है प्यास आजकल कुछ सस्ता है लेकिन सोचिए जो प्यास आपकी केचन तक पहुंशते पहुंशते 30 रुपए प्रतिक किलो हो जाए उसी प्याज के लिए एक किसान को 5 पैसे प्रतिक किलो का दाम मिले तो क्या कहें यह कहानी नहीं हकीकत है यह सच है महराश्ट के नासिक जिले कि मैं येवला का येवला में एक किसान जब प्यास बेशनी के लिए गया तो उसे दाम बताया गया पांच पैसे के लिए और जी हां उसके प्यास की निलामी हुई और पांच रुपे प्रति क्विंटल सुधाकर दराडे नाम का एक किसान निफार तालुका के करंज गाउं करहने वाला है वो प्यास बेशने के लिए पिंपल गाउं बस्वंत बाजार समीती के बाजार में पहुंटा था और वहां जब उसे पांच पैसे प्रति किलो यानि पांच रुपे प्रति क्विंटल कर फेक दिया महराष्ट का नासिक जिला प्यास की फसल के लिए जाना जाता है और इस पार आड़तियों के खुला प्यास खरीदने से इंकार करने के चलते मंडी कई दिनों से बंद रही थी और इसकी चलते किसान प्यास नहीं बेच पाए थे अब आरेश के चलते प्यास जड़ गए है योगेश खरे योगेश एक तरफ तो अपनी खून पसीनी की कमाई को उगाता है किसान इतनी महनत करता है लेकिन उसके वाजब दाम तक किसान को नहीं मिल रहे हैं जनता तो प्रस्ट है ही इस महंगाई से जी हलत यही है नासिक जिले में पूरे देश को प्याज की सप्लाई करने वालग नासिक डिस्क्रिक्ट आज प्याज की किमतों से जूझ रहा है यहां का किसान जो है इसने इस बार सबसे रेकॉर्ड प्याज का उत्पदन किया था जिसमें करीबन एक लाख बीस तन प्याज यहां पर पदित हुई थी लेकिन बीच में जो आंदोलन हुए या गवर्मेंट का रवई है रहा उसके वज़े से प्याज की खरीद फरुग जो दो मेने पहले जब पैस बेचा था तो उसको 400-500 रुपए प्रतिक विंटल भाव मिला था और आज ये पूजिशन है कि इसको 5 रुपए प्रतिक विंटल से उसका पैस बेचना पड़ा है जी चले बहुत बहुत शुक्री आपका योगेश जानकारी के लिए और अब आपको मध्यप्रदेश के शाजापूर की तस्वीर दिखाते हैं यहां किसानों से प्यास को खरीदा गया लेकिन ये प्यास लापरवाही की भी चड़ गया गुदामू और मंडी में रखे रखे प्यास सड़ने लगा है और सड़े प्यासों को अब सरकारी नुमाइन दे गाउं में फेक रही है किठोर गाउं में अधिकारियों ने सड़े प्यास को फेक दिया है और ऐसे में पूरा गाउं सड़े प्यास की बद्बू की चपेक में आ गया है बद्बू की वज़े से लोग और मवेशी बीमार हो रहे हैं साथी गाउं में रहना दो भर हो गया है राइगर जिले के करीब 50,000 कटे प्याज सड़ गया है और अधिकारी शाजापुर जिले के केठोर गाउं में सड़े प्याज को डंप करा रही है लोगों का आरोप है कि जब अधिकारियों से गाउं में प्याज डंप नहीं करने की बात कही गई तो अधिकारी जेल में डालने की धंप की देने लगे दरसल शासन ने किसानों से 6 रुपए किलो प्याज खरी दी थी लेकिन अधिकालियों की लापतवाई से प्याज की सप्लाई दूसरी जगाउपन रही हुई और अब प्याज सड रहा है जो बंडी ने खरी दी थी और कुछ ने किराय से पटकी थी अब वो सारी प्याज यहां इस बाडर पे लाकर पटक दी इससे हवा जो जलती पस्यम से तो पूर्वुकी और गाहों में घुष्ती उससे गाहों वाले और मवेशिय बीमार है हाँ एसा भी बोला था नियों उन दिन हमने बोला था यहां पर आकेन मना किया था तो का आपकी रिपोर्ट कर देंगे और आपको अंदर करवा देंगे धाने में हम यह सड़गा यह मंडी में खरीद ही करी थी मंडी वाले ने एजे न्याग पर पटक दिया हमरे गाहों के पास में अभी पानी भी से खराब होरा गाहों का और इसके बाद है जह गाहों दो सो कमेटर की दूरी पे तो गंदी की फेल रही पगभू फेल रही मविश्यम मर रह ही क्या सकते है अधिकारियों की एक तरफ प्याज सड़ रहा है लेकिन कई गरीब ऐसे भी है जिनकी थाली से यह प्याज दूर है बिल्कुल सही है एक समय यह था कि प्याज के लिए आम आजमी परिशान हो रहा था प्याज की मेंगाई को लेकर लेकिन आज शाल्यापू जिले के जो गाओं बिटोर गाओं है इसमें राजगर जिले का जो खराब प्याज वाजवा जो समर्दम मुले पे खरीडा गया था लेकिन अगदी कारीों ने डटे कोट कोट करना ढालते हुए इस कराब चाज को बेचे ही वाँ सेख दिया है और तालाप के नारे ठेक आए इसे पूरे तालाप का पानी भी दूसरी सो रहा है लेकिन अधिक है चुह जबनार अधिकारों ने ये ना वन हो चाज़ा इसे ग् का दी कि निए